अरबी की सब्जी का सेवन कई तरह से किया जाता है। कुछ लोग इसे उबालकर सूखी सब्जी के रूप में खाना पसंद करते हैं, तो वहीं कुछ लोगों को इसका चोखा या रसेदार सब्जी खाना पसंद होता है। इसकी सब्जी खाने में बेहद ही स्वादिष्ट लगती है, लेकिन अरबी को काटना, छीलना, धोना थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि इसे काटते और छिलते वक्त कई लोगों को हाथों में सूजन और खुजली की समस्याएं हो जाती है। अरबी और Jimikand जैसे सब्जी को छीलते, काटते, धोते समय आपको भी हाथों में खुजली की समस्याएं होती है तो इसे तुरंत राहत पाने के लिए इस वीडियो में बताए गए आसान नुस्खे को जरूर फॉलो करें, बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। पहला है दही। इसमें लैक्टोबैसिलस नाम का बैक्टीरिया होता है जो दही को जमाने में मदद करता है। बताया जाता है कि ये बैक्टीरिया स्किन इन्फेक्शन कम करने में मदद करता है। ऐसे में अगर आप किसी ऐसी सब्जी को काटते हैं जिससे हाथों में खुजली होने लगती है तो तुरंत ठंडी दही को हाथ में लगाकर मसाज करें। दूसरा है बेकिंग सोडा। स्किन की खुजली को दूर करने में बेकिंग सोडा का भी इस्तेमाल कारगर साबित होगा। थोड़ा पानी में एक चम्मच बेकिंग सोडा डालें और मिलाकर इसे प्रभावित स्थान पर लगाएं। इससे खुजली तो कम होगी ही, साथ ही स्किन को कोई नुकसान भी नहीं होता है। तीसरा है नींबू। विटामिन सी का बेहतरीन स्रोत नींबू एक ब्लीचिंग एजेंट के तौर पर कार्य करता है। सब्जी काटने से होने वाली खुजली को कम करने के लिए प्रभावित जगह पर नींबू का रस लगाएं या फिर कटे हुए नींबू को रगड़ें, इसे तुरंत खुजली से निजात मिलेगी। चौथा है एलोवेरा जेल। इसमें कूलिंग इफेक्ट्स और मॉइस्चराइजिंग गुण मौजूद होते हैं। इन्हीं कारणों से त्वचा के लिए एलोवेरा जेल का इस्तेमाल काफ़ी फायदेमंद होता है। ये स्किन को नमी प्रदान करता है और किसी प्रकार के डैमेज से भी त्वचा को बचाते हैं। पांचवा है तुलसी का पत्ता। एक्सपर्ट्स बताते हैं कि तुलसी के पत्तों में यूगेनॉल और थीमोल जैसे तत्व मौजूद होते हैं जो स्किन प्रॉब्लम्स को दूर करने में सहायक होते हैं। इन पत्तों में प्रचुर मात्रा में एंटीबायोटिक गुण पाए जाते हैं जो स्किन की खुजली को दूर करते हैं। आप चाहें तो तुलसी के पत्तों को जहां खुजली हो रही है वहां लगाएं। इसके अलावा इन पत्तों से निकले रस को भी हाथों में लगाने से खुजली दूर हो सकती है।